Account account का हिंदी मीनिंग होता है हेतु, खाता, लेखा, कारण, हिसाब, गणना, वर्णन, महत्व, रिपोर्ट, स्पष्टीकरण या विवरण देना। दोस्तों, Account बहुत कॉमन वर्ड है और Account को हम अलग अलग इंग्लिश सेंटेंसेस में अलग अलग मीनिंग के लिए यूज करते हैं। जैसे आपने सुना भी होगा कि मेरा सेविंग Account HDFC bank में है, तो इस सेंटेंस में Account का मीनिंग हुआ खाता। लेकिन अगर हमने Account के बाद ऑफ लगा दिया, Account ऑफ, तो उसका मीनिंग हुआ हिसाब करना। चलिए दोस्तों, हम Account के कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं कि हम उसको इंग्लिश सेंटेंसेस में किस तरीके से यूज कर सकते हैं। और हमारा पहला एग्जांपल है, Her bank account was rarely over 200। Her bank account was rarely over 200 मतलब उसका बैंक खाता शायद ही कभी 200 से अधिक था। तो दोस्तों, इस सेंटेंस में Account का मीनिंग हुआ खाता और हमने इस पूरे वर्ड का मीनिंग है Bank Account का मीनिंग है बैंक खाता। चलिए दोस्तों, हम एक Account का एक और एग्जांपल देख लेते हैं। Mister Kumar has probably given you a full account of our doings. Mister Kumar has probably given you a full account of our doings मतलब श्री कुमार ने शायद आपको हमारे कार्यों का पूरा लेखा जोखा दिया है। दोस्तों, जैसा कि आप इस सेंटेंस में देख पा रहे हो, इस सेंटेंस में Account से पहले फुल भी लिखा हुआ है। अगर हम केवल Account का मीनिंग देखें तो यहाँ पे लिखा हुआ है लेखा और फुल Account मतलब पूरा लेखा। तो दोस्तों, इस तरीके से हम Account को अलग-अलग इंग्लिश सेंटेंसेस में अलग-अलग मीनिंग के लिए यूज कर सकते हैं।
दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको इस वर्ड का मीनिंग अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपको अच्छे से समझ आया हो तो आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए चैनल पर बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि मेरी वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। Thank you.